Before discussing this thing, यानी, uh, shipping information की या शिपिंग कॉस्ट की इंपॉर्टेंस क्या है, let us सी कि फॉर एग्जांपल मैं अगर शॉपिंग कार्ट यानी online शॉपिंग कर रहा हूँ तो क्या वो क्या मेन रीज़न है जिसकी वजह से लोग online शॉपिंग कंप्लीट नहीं करते या लोग online शॉपिंग रोक क्यों देते हैं बिफोर कंप्लीशन। 44% लोग ऐसे हैं जो हाई शिपिंग कॉस्ट की वजह से online शॉपिंग अबंडन कर देते हैं। आसान लफ्ज़ों में कि अगर मैंने एक प्रोडक्ट फॉर एग्जांपल यूएसए से ख़रीदा है, उस प्रोडक्ट को Pakistan में मंगाने की कॉस्ट अगर उस प्रोडक्ट की अपनी कॉस्ट से ज़्यादा है तो ऑब्वियसली मैं, या ज़्यादा नहीं, मतलब उस प्रोडक्ट की कॉस्ट से ज़्यादा नहीं है लेकिन अच्छी खासी है, तो मैं उसको जो श-, जो online शॉपिंग है उसको अबंडन कर दूंगा, रोक दूंगा बीच में। तो ये आपको स्टैट बताने का मकसद ये था कि ये एक सबसे बड़ा रीज़न है, one of the core reason है जिसकी वजह से लोग online शॉपिंग जो I mean complete नहीं करते। सो क्या मतलब है इसका? What does it, it translate to? It translate to 2-3 points. सबसे पहला पॉइंट और सबसे क्रिटिकल पॉइंट कि जो शिपिंग कॉस्ट है वो आप कस्टमर को या क्लाइंट को आप क्लियरली बताएं, अप फ्रंट बताएं, यानी कोई हिडन Charges ना रखें। हिडन Charges से मुराद ये है कि let suppose, और and this actually happened to me personally, कि मैंने एक फॉर एग्जांपल एक बुक, अ, मैंने online ऑर्डर की, मैं ऑब्वियसली शॉपिंग कार्ट का नाम नहीं बताऊंगा, वो बुक थी 79 पाउंड की। जब वो बुक Pakistan में आई and 79 pound was the total amount which was deducted from my credit card. जब वो बुक Pakistan में आई, जो डिलीवरी वाली कंपनी थी, they ask me कि सर ये तो you have to pay me 4000 more. तो मैंने कहा 4000 मोर वो किस लिए? उन्होंने कहा जी ये आपके शिपिंग Charges हैं। तो मैंने उसको वो बिल दिखाया जो मेरे क्रेडिट कार्ड से निकला था और I shown him the order. तो उस पर उसने कहा सर ये तो हिडन कॉस्ट है, and it actually happened and the brand was very good brand, UK based brand. So what I am trying, और इसी वजह से आई I mean I decided कि मैं कम अज कम उस शॉपिंग जो स्टोर है उससे दोबारा बुक तो नहीं खरीदने लगा। तो the point is कि आप क्लियरली बताएं कस्टमर को, आप क्लाइंट को क्लियरली बताएं कि शिपिंग कॉस्ट है क्या, शिपिंग Charges है क्या। That's one very very critical point. Number 2, आप ये क्यों बताना ज़रूरी है? हो सकता है मैं ज़्यादा पैसे देने के लिए तैयार हूं अगर मुझे जल्दी डिलीवर मिल जाए, मतलब अगर मेरे पास दो तीन ऑप्शंस हों, एक्सप्रेस डिलीवरी है, खासतौर पर इंटरनेशनल क्लाइंट्स की बात कर रहा हूँ, एक्सप्रेस डिलीवरी है, नॉर्मल डिलीवरी है, यानी मुझे ड्यूरेशन पता लग जाएगी कि मुझे एक्स प्रोडक्ट कितनी देर में मिलेगा। अगर मेरे पास मल्टीपल ऑप्शंस हैं तो I can I can select from the multiple options, यानी यूजर ईज, यूजर को आप ईज प्रोवाइड कर रहे हैं, ना कि यूजर को यू नो आप हाइड कर रहे हैं कोई चीज। That's one thing. Other thing, जो बिलिंग इंफॉर्मेशन है, this has to be capture very very accurately up to the last limit. Last limit से मुराद ये है कि आपको ऐसा नहीं होना चाहिए, and and by the way this happen to some other shopping cart, I have I have personally experience it, कि आप बिलिंग इंफॉर्मेशन कुछ फील्ड खाली भी छोड़ दें, फॉर एग्जांपल सिटी का, even then they accept it. So मेरे कहने का मतलब है कि shipping information, billing information should be captured very very accurately. Last point, free shipping. <laughs> Free shipping खासतौर पर Pakistan जैसे कंट्री में जहाँ पे अभी इकोसिस्टम E Commerce का अभी यू नो अभी ग्रो कर रहा है, उतना मेच्योर नहीं हुआ जितना जितना बाहर है, तो Pakistan में फ्री शिपिंग जो है वो बहुत ज़्यादा उससे लोग अट्रैक्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा जो कस्टमर्स हैं वो इसके इसके online शॉपिंग की तरफ बहुत ज़्यादा लोग जाते हैं कि अगर आप उन्हें कहें जी कि एक पर्टिकुलर एरिया में शिपमेंट फ्री है, यानी फॉर एग्जांपल आप कहें जी कि लाहौर के इस इस एरिया से अगर आप कोई ऑर्डर करेंगे या आप ऑर्डर कर रहे हैं तो आपके शिपिंग Charges कोई नहीं है, या कोई अगर सिटीज़ है मल्टीपल तो आप ये कह सकते हैं कि मल्टीपल सिटीज़ में आपके शिपिंग Charges नहीं है। रीज़न बीइंग कि जहां मैंने फॉर एग्जांपल एक चीज़ ख़रीदनी थी, मुझे पता है कि शॉपिंग शिपिंग सर्विसेज के Charges नहीं है, तो हो सकता है मैं तीन चार चीज़ें खरीद लूँ। तो that's the rationale behind it, क्योंकि अमूमन थर्टी से फोर्टी परसेंट लोग ज़्यादा स्पेंडिंग करते हैं अगर आप उन्हें फ्री शिपिंग की सर्विस दें। तो अभी हम ये देखते हैं कि for example if I am buying from Amazon, तो वो लोग कैसे शिपिंग Charges, खास तौर पे शिपिंग Charges और ड्यूरेशन वो हमें कैसे प्रोवाइड करते हैं। तो let us do a small demo of Amazon. Book में शॉपिंग कार्ट में एडेड है। अब मैं डिलीवर टू दिस एड्रेस पे क्लिक करता हूँ तो हम उस स्क्रीन पे आ जाएंगे जो एक्चुअली मैं डिस्कस करना चाह रहा हूँ। प्रोसीड टू चेकआउट, जब इस पे क्लिक करेंगे तो it will ask me to sign in, क्योंकि कुछ देर हो गई थी साइन इन किए हुए। तो डिलीवर टू दिस एड्रेस पे मैंने क्लिक किया, So this is actually I want to show कि अब मुझे वो बता रहा है कि जी अगर तो स्टैंडर्ड शिपिंग है, उसमें कोई ट्रैकिंग मौजूद नहीं है, तो वो बुक मुझे मिलेगी 14 जून से लेकर 31 अक्टूबर के दौरान। जस्ट इमेजिन, अगर मैं एक्सपेडाइट करता हूँ, इंटरनेशनल शिपमेंट है, नो ट्रैकिंग, तो वो मुझे कह रहा है 31 मई से 9 अक्टूबर के दरमियान मुझे मिलेगी। और अगर मैं प्रायोरिटी पे जाता हूँ तो मुझे वो ड्यूरेशन बता रहा है कि ये कितनी ड्यूरेशन में जाएगा। लेट सपोज मैं इसको प्रायोरिटी पे क्लिक करता हूँ, आई प्रोसीड फर्दर, तो मुझे यहाँ पे सारी की सारी इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी। जो मैं आपको बताना चाह रहा था वो ये वाली स्क्रीन थी कि आप, आप क्लाइंट को क्लियरली बताएं। अमूमन ये होता है कि क्लाइंट से ये इंफॉर्मेशन हाइड कर ली जाती है and client keep on pinging the company कि मेरा प्रोडक्ट शिप हुआ नहीं हुआ। अब देखें यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई है कि usually ship within 2 to 5 month. Just imagine 8 से 20 हफ्तों की शिपमेंट ड्यूरेशन वो बता रहा है। अब हो सकता है कि जो ये बुकलेट है ये हो ही ऐसी, यानी बहुत रेयर हो। अब ये शो कर रहा है कि हो सकता है ये इनकी अपनी इन्वेंट्री में भी ना हो, इस वजह से इन्होंने ये जो, जो शिपमेंट की ड्यूरेशन लिखी है वो बहुत ज़्यादा लिखी है, just to be on safe side. Even मैं जब, जब प्रायोरिटी इंटरनेशनल कोरियर पे भी जा रहा हूँ फिर भी मुझे ड्यूरेशन देखें 22 मई मिनिमम कह रहा है, that is like 1 month from now and 26 सितंबर। तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, चार तकरीबन 5 महीने का मुझे वो टाइम फ्रेम दे रहा है। तो ये इन्फॉर्मेशन आप प्रोवाइड करें। लेट्स सपोज मैं अगर एंड यूज़र हूँ तो अब मैं ये देख के ऑब्वियसली मुझे बुक अगर जल्दी चाहिए तो मैं यहाँ से परचेज नहीं करूँगा, I will look for alternate option. लेकिन अमूमन कुछ कंपनीज ये छुपा देती हैं, इंटेंशनली छुपा देती हैं, I don't know the reason, लेकिन वो छुपा देती हैं। So this was the intent of showing you कि आप क्लियरली बताएं क्लाइंट को, खासतौर पर इंटरनेशनल क्लाइंट को, कि शिपिंग के Charges क्या हैं, शिपिंग की ड्यूरेशन क्या है खास तौर पे। So this is all about shipping information.